ओम शांति। मुरली का तारीख है तीस नौ दो हजार बीस। मीठे बच्चे, सबसे पहले पहले यही ख्याल करो कि मुझ आत्मा पर जो कट चढ़ी हुई है वह कैसे उतरे। सुई पर जब तक कट जंग होगी तब तक चुंबक खींच नहीं सकता। प्रश्न, पुरुषोत्तम संगम युग पर तुम्हें पुरुषोत्तम बनने के लिए कौन सा पुरुषार्थ करना है? उत्तर, कर्मातीत बनने का। कोई भी कर्म संबंधियों की तरफ बुद्धि ना जाए, अर्थात कर्म बंधन अपने तरफ ना खींचे। सारा कनेक्शन एक बाप से रहे, कोई से भी दिल लगी हुई ना हो, ऐसा पुरुषार्थ करो। जरमुई जगमुई में अपना टाइम वेस्ट मत करो, याद में रहने का अभ्यास करो। गीत जाग सजनिया जाग। ओम शांति। रूहानी बच्चों, आत्माओं ने शरीर द्वारा गीत सुना, क्योंकि बाप अभी बच्चों को आत्मा अभिमानी बना रहे हैं। तुमको आत्मा का भी ज्ञान मिलता है। दुनिया में एक भी मनुष्य नहीं जिसको आत्मा का सही ज्ञान हो, तो फिर परमात्मा का ज्ञान कैसे हो सकता? या बाप ही बैठ समझाते हैं। समझाना शरीर के साथ ही है। शरीर बिगर तो आत्मा कुछ कर नहीं सकती। आत्मा जानती है हम कहाँ के निवासी हैं, किसके बच्चे हैं। अभी तुम यथार्थ रीति जानते हो। सब एक्टर्स पात्रधारी हैं। भिन्न भिन्न धर्म की आत्माएं कब आती हैं या भी तुम्हारी बुद्धि में है। बाप डिटेल नहीं समझाते, होलसेल समझाते हैं। होलसेल अर्थात एक सेकंड में ऐसी समझानी देते हैं जो सतयुग आदि से लेकर अंत तक मालूम पड़ जाता है कि कैसे हमारा पार्ट नूंदा हुआ है। अभी तुम जानते हो बाप कौन है, उनका इस ड्रामा के अंदर क्या पार्ट है, या भी जानते हैं। ऊंचते ऊंच बाप है, सर्व का सद्गति दाता, दुख हरता सुख करता है। शिव जयंती गाई हुई है, जरूर कहेंगे शिव जयंती सबसे ऊंच है। कास भारत में ही जयंती मनाते हैं। जिस जिसकी राजाई में जिस ऊंच पुरुष की फास्ट की हिस्ट्री अच्छी होती है तो उनकी स्टैंप भी बनाते हैं। अब शिव की जयंती भी मनाते हैं। समझाना चाहिए सबसे ऊंच जयंती किसकी हुई?
किसकी स्टैंप बनानी चाहिए? कोई साधु संत अथवा सिखों का, मुसलमानों का व अंग्रेजों का कोई फिलासफर अच्छा होगा तो उनकी स्टैंप बनाते रहते हैं, जैसे राणा प्रताप आदि की भी बनाते हैं। अब वास्तव में स्टैंप होनी चाहिए बाप की, जो सबका सद्गति दाता है। इस समय बाप ना आए तो सद्गति कैसे हो? क्योंकि सब रौरव नरक में गोता खा रहे हैं। सबसे ऊंचते ऊंच है शिव बाबा. पतित पावन मंदिर भी शिव के बहुत ऊंचे स्थान पर बनाते हैं, क्योंकि ऊंचते ऊंच है ना. बाप ही आकर भारत को स्वर्ग का मालिक बनाते हैं. जब वहां आते हैं तब सद्गति करते हैं. तो उस बाप की ही याद रहनी चाहिए. स्टैम्प भी शिव बाबा की कैसे बनाए? भक्ति मार्ग में तो शिवलिंग बनाते हैं, वही ऊंचते ऊंच आत्मा ठहरे. ऊंचते ऊंच मंदिर भी शिव का ही मानेंगे. सोमनाथ शिव का मंदिर है ना. भारतवासी तमो प्रधान होने कारण यहाँ भी नहीं जानते कि शिव कौन है जिसकी पूजा करते हैं. उनका ऑक्यूपेशन तो जानते नहीं. राणा प्रताप ने भी लड़ाई की, वहां तो हिंसा हो गई. इस समय तो सब है डबल हिंसक. विकार में जाना, काम कटारी चलाना, यहाँ भी हिंसा है ना. डबल अहिंसक तो या लक्ष्मी नारायण है. मनुष्यों को जब पूरा ज्ञान हो तब अर्थ सहित स्टैंप निकले. सतयुग में स्टैंप निकलती ही इन लक्ष्मी नारायण की है. शिव बाबा का ज्ञान तो वहां रहता ही नहीं, तो जरूर ऊंचते ऊंच लक्ष्मी नारायण की ही स्टैंप लगती होगी. अभी भी भारत का या स्टैंप होना चाहिए. ऊंचते ऊंच है त्रिमूर्ति शिव, वहां तो अविनाशी रहना चाहिए, क्योंकि भारत को अविनाशी राज्य गद्दी देते हैं. परम पिता परमात्मा ही भारत को स्वर्ग बनाते हैं. तुम्हारे में भी बहुत है जो यह भूल जाते हैं कि बाबा हमको स्वर्ग का मालिक बनाते हैं, या माया बुला देते हैं. बाप को ना जानने के कारण भारतवासी कितनी भूलें करते आए हैं. शिव बाबा क्या करते हैं या किसी को भी पता नहीं है. शिव जयंती का भी अर्थ नहीं समझते.
यह नॉलेज सिवाय बाप के और कोई को नहीं है. अभी तुम बच्चों को बाप समझाते हैं, तुम औरों पर भी रहम करो, अपने ऊपर भी आपे ही रहम करो. टीचर पढ़ाते हैं या भी रहम करते हैं ना, या भी कहते हैं मैं टीचर हूँ, तुमको पढ़ाता हूँ. वास्तव में इसका नाम पाठशाला भी नहीं कहेंगे, या तो बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, बाकी तो सब है झूठे नाम. वहां कोई सारे यूनिवर्स के लिए कॉलेज तो है नहीं, तो यूनिवर्सिटी है ही एक बाप की, जो सारे विश्व की सद्गति करते हैं. वास्तव में यूनिवर्सिटी यह एक ही है, इन द्वारा ही सब मुक्ति जीवन मुक्ति में जाते हैं, अर्थात शांति और सुख को प्राप्त करते हैं. यूनिवर्स में या हुआ ना, इसीलिए बाबा कहते हैं डरो मत. या तो समझाने की बात है, ऐसे भी होता है इमरजेंसी के टाइम में कोई किसी की सुनते भी नहीं है. प्रजा का प्रजा पर राज्य चलता है और किसी धर्म में शुरू से राजाई नहीं चलती. वहां तो धर्म स्थापन करने आते हैं, फिर जब लाखों की अंदाज में हो तब राजाई कर सके. यहाँ तो बाप राजाई स्थापन कर रहे हैं यूनिवर्स के लिए. यहाँ भी समझाने की बात है, दैवी राजधानी इस पुरुषोत्तम संगम युग पर स्थापन कर रहे हैं. बाबा ने समझाया है, कृष्ण, नारायण, राम आदि के काले चित्र भी तुम हाथ में उठाओ, फिर समझाओ कृष्ण को श्याम सुंदर क्यों कहते हैं, सुंदरता फिर श्याम कैसे बनते हैं. भारत ही हेवन था, अब हेल है. हेल अर्थात काला, हेवन अर्थात गोरा. राम राज्य को दिन, रावण राज्य को रात कहा जाता है. तो तुम समझा सकते हो देवताओं को काला क्यों बनाया है. बाप बैठ समझाते हैं, तुम हो अभी पुरुषोत्तम संगम युग पर, वहां नहीं है. तुम तो यहाँ बैठे हो ना, यहाँ तुम हो ही संगम युग पर पुरुषोत्तम बनने का पुरुषार्थ कर रहे हो. विकारी पतित मनुष्यों से तुम्हारा कोई कनेक्शन ही नहीं है. हाँ, अभी कर्मातीत अवस्था नहीं हुई है, इसीलिए कर्म संबंधों से भी दिल लग जाती है. कर्मातीत बनना उसके लिए चाहिए याद की यात्रा. बाप समझाते हैं तुम आत्मा हो, तुम्हारा परमात्मा बाप के साथ कितना लव होना चाहिए. अहो, बाबा हमको पढ़ाते हैं, वह उमंग कोई में रहता नहीं है। माया गड़ी गड़ी देह अभिमान में ला देती है। जबकि समझते हो शिव बाबा हम आत्माओं से बात कर रहे हैं तो वहां कशिश, वहां खुशी रहनी चाहिए ना। जिस सुई पर जरा भी जंक नहीं होगी वहां चुंबक के आगे तुम रखेंगे तो फट से चटक जाएगी। तोड़ी भी कट होगी तो चटकेगी नहीं, कशिश नहीं होगी। जहां से नहीं होगी वहां उस तरफ से चुंबक खींचेंगे। बच्चों में कशिश तब होगी जब याद की यात्रा पर होंगे। कट होगी तो खींच नहीं सकते। हर एक समझ सकते हैं हमारी सुई बिल्कुल पवित्र हो जाएगी तो कशिश भी होगी। कशिश नहीं होती है क्योंकि कट चढ़ी हुई है। तुम बहुत याद में रहते हो तो विकर्म भस्म होते हैं। अच्छा, फिर अगर कोई पाप करते तो वहां सौ गुना दंड हो जाता है, कट चढ़ जाती है, याद नहीं कर सकते। अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो। याद बोलने से कट चढ़ जाती है तो वहां कशिश लव नहीं रहता। कट उतरी हुई होगी तो लव होगा, खुशी भी रहेगी, चेहरा खुशनुमा रहेगा। तुमको भविष्य में ऐसा बनना है। सर्विस नहीं करते तो पुरानी सड़ी हुई बातें करते रहते। बाप से बुद्धि योग ही तुड़ा देते हैं। जो कुछ चमकती वहां भी गुम हो जाते हैं। बाप से जरा भी लव नहीं रहता। लव उनका रहेगा जो अच्छी रीति बाप को याद करते होंगे। बाप को भी उनसे कशिश होगी। या बच्चा सर्विस भी अच्छी करता है और याद में रहता है तो बाप का प्यार उन पर रहता है। अपने ऊपर ध्यान रखते हैं, हमसे कोई पाप तो नहीं हुआ। अगर याद नहीं करेंगे तो कट कैसे उतरेगी। बाप कहते हैं चार ट्रकों तो कट उतर जाएगी। तमो प्रधान से सतो प्रधान बनना है तो कट उतरनी चाहिए। उतरती भी है फिर चढ़ती भी है। सौ गुना दंड पड़ जाता है। बाप को याद नहीं करते हैं तो कुछ ना कुछ पाप कर लेते हैं। बाप कहते हैं कट उतरने बिगर तुम मेरे पास आ नहीं सकेंगे, नहीं तो फिर सजा कानी पड़ेगी। मोचरा भी मिलता, पद भी भ्रष्ट हो जाता। बाकी बाप से वर्षा क्या मिला?
ऐसा कर्म नहीं करना चाहिए जो और ही कट चढ़ जाए। पहले तो अपनी कट उतारने का ख्याल रखो। ख्याल नहीं करते हैं तो फिर बाप समझेंगे इनकी तकदीर में नहीं है। क्वालिफिकेशन चाहिए, अच्छे कैरेक्टर्स चाहिए। लक्ष्मी नारायण के कैरेक्टर तो गाये हुए हैं। इस समय के मनुष्य उन्हों के आगे अपना कैरेक्टर वर्णन करते हैं। शिव बाबा को जानते ही नहीं। सद्गति करने वाला तो वही है। सन्यासियों के पास जाते हैं, परंतु सर्व का सद्गति दाता है ही एक। बाप ही स्वर्ग की स्थापना करते हैं, फिर तो नीचे ही उतरना है। बाप के सिवाय कोई पावन बना ना सके। मनुष्य गड्ढे के अंदर जाकर बैठते हैं, इससे तो गंगा में जाकर बैठे तो साफ हो जाए, क्योंकि पतित पावनी गंगा कहते हैं ना। मनुष्य शांति चाहते हैं तो वहां जब घर जाएंगे तब पार्ट पूरा होगा। हम आत्माओं का घर है ही निर्वाण धाम। यहाँ शांति कहाँ से आई? तपस्या करते हैं, वहां भी कर्म करते हैं ना, करके शांति में बैठ जाएंगे। शिव बाबा को तो जानते ही नहीं। वह है भक्ति मार्ग। पुरुषोत्तम संगम युग एक ही है, जबकि बाप आते हैं। आत्मा स्वच्छ बन मुक्ति जीवन मुक्ति में चली जाती है। जो मेहनत करेंगे वह राज्य करेंगे, बाकी जो मेहनत नहीं करेंगे वह सजाए खाएंगे। शुरू में साक्षात्कार कराया था सजाओं का, फिर पिछाड़ी में भी साक्षात्कार होगा। देखेंगे हम श्रीमत पर ना चले तब यह हाल हुआ। बच्चों को कल्याणकारी बनना है, बाप और रचना का परिचय देना है। जैसे सुई को मिट्टी की तेल में डालने से कट उतर जाती है, जैसे सुई को मिट्टी के तेल में डालने से कट उतर जाती है, वैसे बाप की याद में रहने से ही कट उतरती है। नहीं तो वहां कशिश, वहां लव बाप में नहीं रहता है। लव सारा चला जाता है मित्र संबंधियों आदि में। मित्र संबंधियों के पास जाकर रहते हैं। कहाँ वहां जंक काया हुआ संग और कहाँ यहाँ संग। जंक काई हुई चीज के संग में उनको भी कट चढ़ जाएगी। कट उतारने के लिए ही बाप आते हैं। याद से ही पावन बनेंगे। आधा कल्प से बड़ी जोर से कट चढ़ी हुई है। अब बाप चुंबक कहते हैं, मुझे याद करो। बुद्धि का योग जितना मेरे साथ होगा उतनी कट उतरेगी। नई दुनिया तो बननी ही है। सतयुग में पहले बहुत छोटा सा झाड़ होता है देवी देवताओं का, फिर वृद्धि को पाते हैं।
यहाँ से ही तुम्हारे पास आकर पुरुषार्थ करते रहते हैं, ऊपर से कोई नहीं आते हैं. जैसे और धर्म वालों के ऊपर से आते हैं. यहाँ तुम्हारी राजधानी तैयारी हो रही है, यहाँ तुम्हारी राजधानी तैयार हो रही है. सारा मदार पढ़ाई पर है, बाप की श्रीमत पर चलने पर है. बुद्धि योग बाहर जाता रहता है तो भी कट लग जाती है. यहाँ आते हैं तो सब हिसाब किताब चुक्त कर जीते जी सब कुछ खत्म करके आते हैं. सन्यासी भी सन्यास करते हैं तो भी कितने समय तक सब याद आता रहता है. तुम बच्चे जानते हो अभी हमको सत का संग मिलता है, हम अपने बाप की ही याद में रहते हैं. मित्र संबंधियों आदि को जानते तो है ना, गृहस्थ व्यवहार में रहते, कर्म करते, बाप को याद करते हैं. पवित्र बनना है, औरों को भी सिखाना है. फिर तकदीर में होगा तो चल पड़ेंगे. ब्राह्मण कुल का ही नहीं होगा तो देवता कुल में कैसे आएगा? बहुत सहज पॉइंट्स दी जाती है, जो जट किसी की बुद्धि में बैठ जाए, विनाश काले विपरीत बुद्धि वाला चित्र भी क्लियर है. अब वहां सावरंटी तो है नहीं, दैवी सावरंटी थी जिसको स्वर्ग कहा जाता था. अभी तो पंचायती राज्य है. समझाने में कोई हर्जा नहीं है, परंतु कट निकली हुई हो तो कोई को तीर लगे, पहले कट निकालने की कोशिश करनी चाहिए. अपना कैरेक्टर देखना है. दिन रात हम क्या करते हैं, किचन में भी भोजन बनाते, रोटी पकाते, जितना हो सके याद में रहो. घूमने जाते हो तो भी याद में. बाप सबकी अवस्था को जानते हैं ना. जरमुई जगमुई करते हैं तो फिर कट और ही चढ़ जाती है. जरमुई जगमुई करते हैं तो फिर कट और ही चढ़ जाती है. परचिंतन की कोई बात नहीं सुनो. अच्छा, मीठे मीठे सिकिलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग. रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते. हम रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को याद प्यार और गुड मॉर्निंग, नमस्ते नमस्ते नमस्ते. धारणा के लिए मुख्य सार. फर्स्ट पॉइंट, जैसे बाप टीचर रूप में पढ़ाकर सब पर रहम करते हैं, ऐसे अपने आप पर और औरों पर भी रहम करना है. पढ़ाई और श्रीमत पर पूरा ध्यान देना है, अपने कैरेक्टर सुधारने हैं. सेकंड पॉइंट, आपस में कोई पुरानी सड़ी हुई परचिंतन की बातें करके बाप से बुद्धि योग नहीं तुड़ाना है.
कोई भी पाप कर्म नहीं करना है। याद में रहकर जंक उतारनी है। वरदान, सर्व शक्तियों को आर्डर प्रमाण अपना सहयोगी बनाने वाले प्रकृति जीत भवा। सबसे बड़े ते बड़ी दासी प्रकृति है। जो बच्चे प्रकृति जीत बनने का वरदान प्राप्त कर लेते हैं, उनके आर्डर प्रमाण सर्व शक्तियां और प्रकृति रूपी दासी कार्य करती हैं, अर्थात समय पर सहयोग देती हैं। लेकिन यदि प्रकृति जीत बनने के बजाय अलबेलेपन की नींद में वह अल्पकाल की प्राप्ति के नशे में वह व्यर्थ संकल्पों के नाच में मस्त होकर अपना समय गवाते हो तो शक्तियां आर्डर पर कार्य नहीं कर सकती। इसीलिए चेक करो कि पहले मुख्य संकल्प शक्ति, निर्णय शक्ति और संस्कार की शक्ति तीनों ही आर्डर में है। स्लोगन, बाप दादा के गुण गाते रहो तो स्वयं भी गुणमूर्त बन जाएंगे। अच्छा, ओम शांति।